हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल के दिन की बात करें, यस, इसी चैनल के ऊपर एक ज़बरदस्त पावरफुल वीडियो आया था, बहुत सारे लोगों ने इस वीडियो को देखा है, आप चेक कर सकते हो। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो इस वीडियो को गलती से भी मिस मत करना, लिंक ऊपर आई बटन पे दे दिया है। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल तो इस वीडियो को अभी स्टार्ट कर लेते हैं। सो, ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले यस आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन बाजार के लिए कैसे रहेंगे, कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है जिसके चलते बाजार में बहुत बड़ी हलचलें होते हुए देखने को मिलेगी। ठीक है, बाजार एक्सट्रीमली ऊपर जा सकता है, नीचे जा सकता है, तो इससे रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट खबरें मैं आपके सामने कवर करने वाला हूँ। सो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले फॉर्मेलिटीज़ के साथ शुरुआत करेंगे। मतलब क्या है कि बाज़ार क्या पूरे पाँच दिन चलेगा या फिर कोई छुट्टी है? तो यस दोस्तों, हम यहाँ पे कह सकते हैं कि इस हफ्ते बाज़ार पाँच दिन नहीं केवल चार ही दिन चलेगा, क्योंकि अगर हम लोग बात करें ट्यूसडे की तो पंद्रह अगस्त के चलते हम लोग को बाज़ार क्लोज रहते हुए देखने को मिलने वाला है। मतलब यस, चार दिन ही बाज़ार चलने वाला है, तो इस पॉइंट को भी नोट किया जाए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो बाज़ार का माहौल क्या कहलाता है, ये भी तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो अगर हम लोग पिछले हफ्ते की बात करें, मतलब फ्राइडे की अगर दिन की अगर हम लोग बात करें, पिछले हफ्ते का आखिरी ट्रेडिंग सेशन जो था, ट्रेडिंग डे था, बोल सकते हैं हम लोग सौ पॉइंट की गिरावट देखने को मिली थी। ठीक है, एंड पाँच दिन का डेटा अगर हम लोग देखें, मतलब पिछले हफ्ते की अगर हम लोग ओवरऑल परफॉर्मेंस भी देखा गया तो लाल निशान में ही हम लोग को वर्क होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एक्चुअल में अगर देखा गया तो हमारा मार्केट अच्छा ही कर रहा है, क्योंकि उन्नीस हज़ार के हम लोग ऊपर है। हाँ, बट बाकी अगर हम लोग बात करें तो येस, जो अच्छी तेज़ी बीच में ज़बरदस्त बनी थी वो अभी थोड़ी सी रुकती हुई देखने को मिल रही है, क्योंकि इसके पीछे का रीज़न आपको पता ही है, ग्लोबल मार्केट में स्लो डाउन देखने को मिल रहा है, इसलिए हमारे बाजार भी रुके हुए हैं। एंड अगर हम लोग फ्राइडे के दिन की बात करें तो अमेरिकन बाजार में भी कुछ इतना खास परफॉर्मेंस नहीं रहा, हंड्रेड पॉइंट की नॉमिनल तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है। सो कल हमारा बाजार कैसे स्टार्ट होगा, कैसे चलेगा, इसके ऊपर ज़रूर हम लोग का फोकस रहने वाला है। अभी आ जाते हैं दोस्तों इंडिविजुअल इंपॉर्टेंट खबरें जिसके चलते बाजार में फोकस रखा जाएगा। एंड पहली खबर रहने वाली है दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट खबर, यस, जो शुरू हुई थी जनवरी से, Hindenburg आप सभी लोगों को पता है, adani ग्रुप के ऊपर आरोप लगाए थे, then ये मामला SUPREME COURT में भी जा चुका है। ठीक है, एंड इसी से रिलेटेड SEBI को भी बोला गया था इन्वेस्टिगेशन करो, SEBI ने बाद में बोला हमें छः महीने का एक्सटेंशन चाहिए, SUPREME COURT ने बोला छः महीने का एक्सटेंशन नहीं, तीन महीने का एक्सटेंशन ले लो। एंड उसके बाद बोला कि फोर्टीन अगस्त को आपको अपनी रिपोर्ट सबमिट करनी है। तो अभी कल के दिन क्या SEBI रिपोर्ट पेश करता है या फिर कुछ और एक्सटेंशन की बातें यहाँ पे करता है, शायद से अभी इसके चांसेस तो कम है क्योंकि और एक बार एक्सटेंशन तो मिल चुका है। सो जो भी कुछ भी होगा, दूध का दूध पानी का पानी, कल हम लोग को थोड़ा बहुत होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। Then अगर हम लोग बात करें दोस्तों कल का दिन इंपॉर्टेंट भी क्यों है, सर छोड़िए ना, हमारे पास थोड़ी ना adani के शेयर है, नहीं, मैंने इसके पहले भी आपको बोला है कि इंटायर बैंक nifty के ऊपर भी फोकस रहेगा, क्योंकि ऑब्वियसली ये ग्रुप कि अगर हम लोग बात करें तो आपको पता ही है अदानी ग्रुप के ऊपर बहुत बड़ा कर्जा है एंड कर्जा है मतलब बैंकिंग स्टॉक्स के ऊपर ज़्यादा फोकस रहता है, खास करके सरकारी बैंक्स, पीएसयू बैंक जो रहेगा, nifty पीएसयू बैंक इंडेक्स, इसके ऊपर ज़्यादा फोकस यहाँ पे मार्केट का रह सकता है। तो जो भी सवाल के जवाब है कल शायद से हम लोग को, कल मतलब हाँ कल के दिन के हम लोग बात कर सकते हैं, ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये सबसे एक इंपॉर्टेंट इवेंट रहने वाला है जिसके ऊपर पूरे मतलब शेयर मार्केट का क्या, जो शेयर मार्केट से लिंक भी नहीं है, आप बाकी मीडिया चैनल में भी देख सकते हो, दुनिया भर के न्यूज़ चैनल में भी शायद से इस बात का जिक्र यहाँ पे किया जा सकता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा यहाँ पे रहने वाला है। बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट भी की थी, रिक्वेस्ट किस बात की, इनफैक्ट मैंने ही बोला था कि ये जो चीज़ हम लोग को देखने को मिल रही है ना, ये SUPREME COURT में क्या यहाँ पे होगा, इससे रिलेटेड क्या आउटकम आ सकता है एंड उसके बाद adani शेयर्स का क्या होगा करके मैंने आपको प्रॉमिस किया था इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। बट आपको पता है कि येस, वो जो डिलॉइट वाली खबर सामने आ गई, ठीक है, उसके चलते मतलब अभी हम बोल सकते हैं वो कहानी में ट्विस्ट ही आ गई करके। बट फिर भी चलो, अगर आपको चाहिए इसके ऊपर भी मैं एक अगर डिटेल में वीडियो बना दूँ, आज ही के दिन बनाना पड़ेगा, तो जस्ट कमेंट सेक्शन में येस करके बोल देना। डेफिनेटली मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो कि इतिहास में भी इसके पहले कुछ ऐसा थोड़ा बहुत चीज़ें हम लोग को देखने को मिला था, तो क्या-क्या देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अगर चाहिए वीडियो आपको तो जस्ट येस बोल देना कमेंट सेक्शन में। एज अ स्टडी पर्पस हम लोग ज़रूर इन चीज़ों को कवर करने की कोशिश ज़रूर करेंगे, ठीक है। अभी आगे बढ़ लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अगर कोई खबर होगी तो वो रहने वाली है दोस्तों, मतलब भारत सरकार की ओर आपका अच्छा खासा फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। मतलब गवर्नमेंट से रिलेटेड दोस्तों बहुत सारी अपडेट्स आते हुए देखने को मिल रहे हैं। ऐसा क्यों, आपको बताइए, इन्फ्लेशन वापस परेशान करते हुए देखने को मिल रहा है। खास करके अगर हम लोग बात करें क्रूड ऑयल जिस प्रकार से भागा है, वेजिटेबल प्राइसेस की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, इसके चलते अगर आप देखोगे तो बार-बार सरकार की ओर से अलग-अलग मतलब हम लोग को मतलब डिसीजन लेते हुए देखने को वो यहाँ पे मिल रहे हैं। अभी कल का वीडियो भी आप लोगों ने देखा होगा शुगर सेक्टर से रिलेटेड कि बोला गया शुगर मिल्स को आपके पास जितना भी मंथली जितना भी शुगर रहता है उसका 90% आपको मार्केट में निकालना पड़ेगा। हाँ, ओवर सप्लाई होना चाहिए तभी जाके दाम नीचे घटेंगे, तो इन्फ्लेशन को धीमे धीमे करके नीचे लाना है, ठीक है। तो ऐसे और भी अलग-अलग सेक्टर से रिलेटेड खबरें सामने निकल सकती है। सो कैबिनेट की बैठक बुधवार के दिन होती है, उसके ऊपर भी आप फोकस रख सकते हो। तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेंगे। देन आरबीआई के ऊपर भी फोकस रहेगा। आरबीआई भी वापस हम लोग को एक्टिव होते हुए देखने को मिल चुका है, क्योंकि जो उन्होंने क्वार्टर टू की अगर हम लोग बात करें, सेकंड क्वार्टर की बात करें, इन्फ्लेशन 6% के वापस बाहर निकल जाएगा, उसकी उन्होंने बात की थी। तो डेफिनेटली इस चीज़ों के चलते आरबीआई के ऊपर भी आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। कोई अगर अपडेट आते हैं तो पता होने चाहिए। देन अगर हम लोग बात करेंगे crude oil, yes crude oil ने भी परेशान करके रखा हुआ है। फिलहाल क्रूड ऑयल के दाम की बात करें 86, 87 तक हम लोग को क्रूड ऑयल लगातार ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहा है। ओपेक की बात करें, ओपेक प्लस की बात करें, सबने यहाँ पे ऑयल का जो सप्लाई है वो ज़बरदस्त टाइट करके रखा हुआ है और डिमांड बढ़ते रहेगा, सप्लाई टाइट रहेगा, तो ऑटोमेटिकली क्रूड के प्राइसेस हम लोग को वापस ऊपर जाते हुए देखने को मिलेंगे। वही चीज़ अभी हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो ऑब्वियसली क्वार्टर वन के रिजल्ट का सीजन अभी भी जारी है, कुछ कंपनी के नंबर अभी भी सामने आना बाकी है, तो उसके ऊपर भी आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। अभी एक एक दिन में 200 200 300 300 कंपनीज के नंबर आएंगे, ठीक है। सो जो भी इंपॉर्टेंट नंबर्स अगर कोई होंगे तो वो भी, भी आप लोगों को यहाँ पे अपडेट करने की कोशिश ज़रूर करूँगा। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो आईपीओ, यस दोस्तों, आईपीओ मार्केट भी हर किसी के रडार के ऊपर रहेगा। ऑब्वियसली जिनको आईपीओ अलॉट हुआ है, एसबीएफसी फाइनेंस की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, तो आप सभी लोगों को पता ही है, बताया जा रहा है कि उसका लिस्टिंग बुधवार के दिन हो सकता है 16 अगस्त को, ठीक है। अब ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कभी-कभी लिस्टिंग डेट कभी चेंज भी हो जाता है, ठीक है। तो ये फिलहाल तो पॉइंट देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड एक और आईपीओ आया था कॉनकॉर्ड बायोटेक की भी अगर हम लोग बात करें तो इसी हफ्ते का आखिरी दिन मतलब फ्राइडे की अगर हम लोग बात करें तो यस, उसका भी हम लोग को लिस्टिंग होते हुए देखने को मिल जाएगा, ठीक है। कुछ और भी आईपीओ यहाँ पे ओपन हो सकते हैं, मतलब आईपीओ से रिलेटेड भी बाजार हम लोग को हॉट टॉपिक बनते हुए देखने को यहाँ पे मिला है, तो उसके ऊपर भी अगर आप चाहो तो यहाँ पे फोकस बना के रख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों F I S D I S activities, F I S लगातार बिकवाली कर रहे थे, देन दो दिन के लिए अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला, बड़ी बाइंग नहीं थी बट फिर भी हम यहाँ पे बोल सकते हैं हरे निशान की तो एटलीस्ट हम लोगों को प्रेजेंस देखने को मिल गई, बट वापस लाल निशान एंड बहुत ही तगड़ा लाल निशान 3000 करोड़ की नेट बिकवाली एफ I S की ओर से यहाँ पे हुई है। सो अगर एफ I S ऐसे ही बेचते रहे, ऑब्वियसली पहले का ज़माने का मार्केट नहीं रहा कि हमारा मार्केट बहुत नीचे आ जाए क्योंकि डी I S मजबूत हो चुके हैं, बट स्टिल हाँ जो ऊपर जाने के लिए जो स्ट्रेंथ चाहिए उसके लिए थोड़ा एफ I S की ओर से पुश मिलना बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट टाइम जो हम लोग अठारह आठ सौ के रेंज में थे, जो कि अभी हम लोग बाद में उन्नीस हज़ार नौ सौ इक्यानवे तक चले गए, उसके पीछे का रीज़न यही था कि एफ I S की ओर से लगातार बाइंग हो रही थी, तो जो रेसिस्टेंस लगाने की कोशिश कर रहे थे वो हट चुका था। अब ये वापस रेसिस्टेंस लगाने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए मार्केट ऊपर जाने के लिए बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें क्रिएट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे तो dollar to I N R and bad news है हम लोगों के लिए, आप देख सकते हो बिल्कुल यहाँ पे 83 के करीब अभी यहाँ पे हमारा मतलब बोल सकते हैं रुपी इतना वीक हो चुका है अगेंस्ट द डॉलर, जो कि पहले हम लोग एक ज़माने में साठ रुपये के आसपास डील करते थे, देन सत्तर, पचहत्तर, then eighty and right now 83 के करीब, बिल्कुल थोड़ा सा ही यहाँ पे गैप बचा हुआ है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड बहुत सारे एनालिस्ट ने बोला था कि by the end of this year मतलब थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार तेईस एटी थ्री को हम लोग यहाँ पे छू सकते करके, तो डेफिनेटली हम लोगों के लिए बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है, क्योंकि जो भी सामान आप बाहर से इंपोर्ट करवाते हो, ठीक है, पहले आप लोगों को साठ रुपया देना पड़ता था एक डॉलर के लिए, अभी 83 देना पड़ रहा है। सो डबल फटका यहाँ पे हम लोगों को लगता है, तो ये भी एक हम लोगों के लिए इकोनॉमी के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो बैड न्यूज़ देखने को मिल जाती है। देन अगर हम लोग नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे गोल्ड, गोल्ड रेट की बात करें तो अगेन सिक्सटी थाउजेंड प्लस ही चलते हुए देखने को मिल रहा है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। एंड आखिरी पैरामीटर की बात करें तो option chain, yes option chain की अगर हम लोग बात करें तो हाँ एक बात तो पक्की है कि उन्नीस पाँच सौ के नीचे हम लोग जाते हुए देखने को यहाँ पे मिले हैं। एंड फिलहाल बाजार ऊपर भागने के लिए जो रीजंस है वो कोई इतने बड़े रीजंस तो अवेलेबल रहते हुए देखने को नहीं मिल रहे हैं। बड़े बड़े जो इवेंट्स थे, एमपीसी की बात करें, एफओएमसी की बात करें, सीपीआई डेटा की बात करें, वो तो हम लोग को एंड होते हुए देखने को मिल चुका है। एंड इसके प्रति कोई खास रिएक्शन देखने को नहीं मिला है कि चलो भगा ले करके मार्केट को।
ठीक है, तो अभी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि थोड़ा सा मार्केट के ऊपर बर्डन रहते हुए देखने को मिल सकता है। हाँ, अगर अमेरिकन बाजार में कोई अनएक्सपेक्टेड आउट ऑफ सिलेबस अगर कोई अच्छी खबर आ जाती है जिसके चलते अगर बाजार भागा तो फिर वो क्या दुनिया भर के बाजार भागेंगे। वरना अगर देखा गया तो यहाँ पे हम देख सकते हैं हर लेवल पे अच्छा खासा हम लोगों को आ, मतलब सपोर्ट भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है एंड सपोर्ट से ज़्यादा हम यहाँ पे कह सकते हैं हर लेवल पे रेसिस्टेंट वाले बैठे हुए हैं। ठीक है, थोड़ा उनका कॉन्फिडेंस यहाँ पे बना हुआ है कि कोई बाजार में एकदम अच्छी खबर फिलहाल तो देखने को नहीं मिल रही है, तो थोड़ा सा मार्केट को दबाया जाए, ये वाला सिनेरियो फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट्स में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।